शुक्रवार को दुनिया में उस वक्त हड़कंप मच गया जब microsoft में CrowdStrike update के कारण कंप्यूटर सिस्टम ठप हो गए। दुनिया भर में सैकड़ों फ्लाइट्स कैंसिल हो गई। बैंक, हॉस्पिटल, शेयर बाजार, टीवी चैनल, कॉल सेंटर सब ठप रहे। microsoft के सीईओ सत्य नडेला को पोस्ट करना पड़ा। उन्होंने लिखा, कल CrowdStrike ने एक अपडेट जारी किया जिसने वैश्विक स्तर पर IT system को प्रभावित करना शुरू कर दिया। हम इस मुद्दे से वाकिफ हैं और ग्राहकों को उनके सिस्टम को सुरक्षित रूप से ऑनलाइन वापस लाने के लिए तकनीकी मार्गदर्शन और सहायता प्रदान करने के लिए CrowdStrike और पूरी इंडस्ट्री के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। हालांकि भारत के सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने कहा कि सुबह 3 बजे से सभी एयरपोर्ट पर एयरलाइन सिस्टम नॉर्मल रूप से काम करने लगे हैं। अब फ्लाइट ऑपरेशन सही हो गया है। वहीं civil aviation expert cyber terror की आशंका भी जता रहे हैं। हालांकि microsoft की ओर से ऐसी संभावना से साफ इनकार किया जा रहा है। microsoft की टीम के साथ पूरी दुनिया के सर्वश्रेष्ठ इंजीनियर इस तकनीकी समस्या का समाधान तलाशने के लिए जुटे हुए हैं। लेकिन फिलहाल ऐसा लग रहा है कि पूरी तरह से सेवाओं को दुरुस्त होने में अभी और समय लगेगा। तो ऐसे में चलिए जानते हैं क्या है CrowdStrike, क्या है ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ और microsoft का बयान इस पर क्या आया है। सबसे पहले जानते हैं क्या है CrowdStrike. CrowdStrike एक साइबर सिक्योरिटी फर्म है जो कंपनियों को IT environment को सुरक्षित रखने में मदद करती है। आसान शब्दों में कहें तो कोई कंपनी इंटरनेट की मदद से जो भी काम करती है उसे हैकर से सुरक्षित रखने में CrowdStrike उनकी मदद करती है। इसका प्रमुख काम कंपनियों को हैकर्स, Cyber Attack, रैंसमवेयर और डेटा लीक से बचाना है। यही वजह है कि इस कंपनी के प्रमुख कस्टमर दुनिया भर के बड़े बैंक, यूनिवर्सिटीज और सरकारी एजेंसियां भी हैं। हाल के दिनों में साइबर वर्ल्ड में काफी बदलाव हुआ है और हैकर्स के बढ़ते हमलों की वजह से कंपनियों की CrowdStrike जैसे फर्म पर निर्भरता और भी बढ़ी है। चलिए अब जानते हैं क्या है blue screen of death. Blue screen of death यानी BSOD Microsoft Windows पर दिखने वाली गंभीर स्क्रीन समस्या है। यह सिस्टम क्रैश होने की तरफ इशारा करता है, जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम एक गंभीर स्थिति में पहुंच जाता है और वो काम करने की स्थिति में नहीं होता। दूसरे शब्दों में कहें तो पूरा सिस्टम किसी सीरियस इशू के चलते क्रैश हो जाता है। इसके पीछे की वजह हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर में आई दिक्कत हो सकती है। मैं आपको बता दें कि microsoft ने आखिरकार वैश्विक IT outage पर एक पॉजिटिव अपडेट साझा किया है। कंपनी ने पुष्टि की है कि उसके 365 ऐप्स और सेवाओं के Outage के मूल कारण को ठीक कर दिया गया है। microsoft ने सोशल मीडिया पर लिखा, हमने समस्या को काफी हद तक दूर कर लिया है और हमारी टेलीमेट्री से पता चला है कि पहले से प्रभावित सभी microsoft 365 ऐप्स और सेवाएं ठीक हो गई हैं। हमें सुनिश्चित करने के लिए निगरानी रखे हुए हैं कि समस्या का हल पूरी तरह से हो गया है। इसका मतलब यह है कि चल रही ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ समस्या अभी कुछ समय तक बनी रहेगी। इस साइबर संकट से एक बार फिर दुनिया बैकफुट पर आ गई है। हालांकि ऐसा कम होता है कि पूरी दुनिया पर एक साथ ऐसा संकट आन पड़े। अब देखना यह होगा कि microsoft कितनी जल्दी इसका समाधान निकालता है। आपको इस वीडियो का टॉपिक कैसा लगा और हमारी जानकारी कैसी लगे, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और बने रहें IndiaTV के साथ।